गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, आई होब यू आर वेल और गुड, I'm your पंजाबी टीचर, and today we are going to start our 7th chapter, लिंग, लिंग की हुन्दा है, तुसी अपने कारवीच अपने दादा दादी, माता पिता, चाचा चाची, मामा मामी आदी, नू उना दे धर्जे अनुसार बला जानदर वस्तुआ वांगी, गैर जानदर वस्तुआ देवी लिंग हुन्दे हन, जो उना दे अकारनों दर्साओं दे हन, कि ओहो वस्तु वड़ी है, जा छोटी, जिमें डबा डबी, चर्का चर्की, आदी, ए बचे बे जानदर वस्तुआ हन, जिनना विच जाननी उन्हा देवी लेंग बदले जान देहां इसनु ही असी लेंग आख देहां नाम शबदे जिस रूपतो नर्मादा आदमी और जा पुर्ष इस्तरी आधी दे पेत बारे पता लगे उसनु असी लेंग आख देहां लिंग अग्ये दो किस्तम दे हुन दे हान पुलेंग अते इस्त्री लिंग। लिंग अग्ये दो किस्तम दे हान पुलेंग अते इस्त्री लिंग। लिंग अग्ये दो कुलेंग अते इस्त्री लिंग। निजम हान थोनु दित्ते गए हान तुसी यहे जुरूर दोधो वारी पढ़ने हान ते जड़े शाब्द हान लिंग पुलिंग वाले ओभी तुसी जुरूर दोधो वारी रीड करने हान अगे बच्चे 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 ब लेंग दे बारे पता चल थके ते होन मैं थो नूँ कोशी याद रखन जो गल्ला दसांगी वो तुसी याद रखन यहान कि जड़े शब्द नर मादा जा मर्दावें जनाने होन दे पेदनू परगड कारन उन्नानू व्याकरन विच लेंग आख देहान ते लेंग दो परकार दे होन दे हान पुलिंग आते इस्त्रीलिंग जड़े शब्द नर्जा मर्दावें होन दा पेद परगड कारन उन्नानू पुलिंग आख देहान ते जड़े मादा जा जनानने होन दा पेद परगड कारन उन्नानू इस्त्रीलिंग आख देहान तो इस पार्ट नों तुसी शरूर दो बड़ी रीड करना है ते दो बड़ी रीड करके इस ते जो अभियासि बहुवी कल्पी प्रशन उत्र हन उन्हा नू तुसी बार्शन उत्र सौब करना है ते जेड़े पिछे प्रशन उत्तर दित्ते गए हन उन्हा नू भी तुसी notebook दे वेच लिखना है यह तुसी उदो ही लिख सकते हो ज़़ तुसी पाटनों त्या अनाल दोवरी पढ़िया होवेगा, सो पाटनों जुरूर बच्चे दोवरी पढ़ना है, रेड करना है याद करना है, सो we will meet in the next class, thank you so much and have a nice day